मशुहूर भूगर वैग्यानिक डॉक्टर रितेश आर्यने लद्दाख में पत्तियों के लगभग दो करोड वर्ष पुराने जीवाश्म खोजे हैं कमजोर चट्टानों के बीच मिले चार फिट लंबे ये जीवाश्म पाम पौधे की पत्तियों के हैं जो हिमाले में कहीं नहीं पाया जाता ये खोज उस सिद्धान्त को बल देती है जिसके मताबिक हिमाले की चोटियां टैथीस महसागर से निकली थी जो कि भूगर्विय इतिहास के अनुसार दो करोड वर्ष पहले तक भारत को तिबबत से अलग करता था लद्धाक के सिंदु शेत्र की तलछट में मौजूद इन जीवाश्म से पता चलता है कि लद्धाक हिमाले कभी समुद्र के नीचे था पाम के ये जीवाश्म निकट तटिये वातावरन का प्रतिन दिश्व करते हैं डॉक्टर आरे के मुताबिक जीवाश्मों के बड़े आकार से पता चलता है कि उनके जमाव के समय इस्थितियां भूमध्य रेखिये जलवायू पर इस्थितियों के समान गर्म और आदर रही होंगी